नमस्कार साथियों, साहित्य सृजन चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं रजनी तिवारी आज बात करूंगी आपसे MA third sem Kumaon विश्वविद्यालय के पाठ्यक्रम की पुस्तक स्मारक साहित्य संग्रह। इसकी श्रृंखला में जो पहली वीडियो है वो हमने डाल दी है और आज इसी क्रम में हम दूसरी वीडियो डाल रहे हैं। पहली जो हमारी वीडियो थी वह थी नीलकंठ मोर के विषय में और महादेवी वर्मा जी उसकी लेखिका थी। आज जो है हिंदी के आहुति पुरुष और इसके लेखक हैं रामेश्वर शुक्ल अंचल। ये एक रेखा चित्र है, विधा की अगर बात की जाए तो। सबसे पहले मैं इसका सार यहाँ पर आपको बताऊंगी, उसके बाद एक गद्यांश की व्याख्या, ससंदर्भ व्याख्या आपको करके बताऊंगी और अंत में इससे संबंधित कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न हैं जिनका जिक्र मैं आपसे करूंगी। तो आपको वीडियो के आखिरी तक बना रहना है और अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, उसके बाद ही आप आगे का वीडियो देखिए, ताकि जब मैं अपने दूसरे वीडियोस यहाँ पर पोस्ट करूँ तो आपके पास उनके नोटिफिकेशन सबसे पहले आ सकें। और कुमाऊं विश्वविद्यालय के पाठ्यक्रम से जुड़े अन्य वीडियोस देखने के लिए आप डिस्क्रिप्शन में जा सकते हैं, वहाँ मैंने उनके लिंक डाल दिए हैं। तो आइए बात करते हैं आज हम हिंदी की आहुति पुरुष, जिसमें हम बात करेंगे पुरुषोत्तम दास टंडन जी के विषय में। पुरुषोत्तम दास टंडन का जन्म 1 अगस्त अठारह को उत्तर प्रदेश के प्रयागराज नगर में हुआ था। उनकी प्रारंभिक शिक्षा स्थानीय सिटी एंग्लो वर्नाकुलर विद्यालय में हुई। 1824 में उन्होंने इसी विद्यालय से चौरानवे में, माफ़ कीजिएगा, अठारह सौ चौरानवे में उन्होंने इसी विद्यालय से मिडिल की परीक्षा उत्तीर्ण की। इसी वर्ष उनकी बड़ी बहन तुलसा देवी का स्वर्गवास हो गया। उस समय की रीति के अनुसार अठारह सौ सतानवे में हाई स्कूल की परीक्षा उत्तीर्ण करने के बाद उनका विवाह मुरादाबाद निवासी नरोत्तम दास खन्ना की पुत्री चंद्रमुखी देवी के साथ हो गया। अठारह सौ निन्यानवे में कांग्रेस के स्वयंसेवक बने और अठारह सौ निन्यानवे इंटरमीडिएट की परीक्षा उत्तीर्ण की और 1900 में वे एक कन्या के पिता भी बन गए। इसी बीच वे स्वतंत्रता संग्राम में कूद पड़े। आगे की पढ़ाई के लिए उन्होंने इलाहाबाद विश्वविद्यालय के म्योर सेंट्रल कॉलेज में प्रवेश लिया, किंतु अपने क्रांतिकारी कार्यकलापों के कारण उन्हें 1902 में एक में वहां से निष्कासित कर दिया गया और 1903 में उनके पिता का निधन हो गया। इन सब कठिनाइयों को पार करते हुए उन्होंने 1904 में बीए कर लिया।
तो ये सब तो उनके जीवन परिचय की कुछ बातें हो गई, लेकिन मुख्यतः इस पाठ में उनके साहित्यिक अवदान के विषय में बात की जाएगी। 1905 से उनके राजनीतिक जीवन का प्रारंभ हुआ। 1905 में उन्होंने बंग भंग आंदोलन से प्रभावित होकर स्वदेशी का व्रत धारण किया। विदेशी वस्तुओं के बहिष्कार के रूप में चीनी खाना छोड़ दिया और गोपाल कृष्ण गोखले के अंगरक्षक के रूप में कांग्रेस के अधिवेशन में भाग लिया। 1906 में उन्होंने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रतिनिधि चुना गया। इस बीच उनका लेखन भी प्रारंभ हो चुका था और अनेक पत्र पत्रिकाओं में उनकी रचनाएँ प्रकाशित होने लगी थी। यही समय था जब उनकी प्रसिद्ध रचना बंदर सभा महाकाव्य हिंदी प्रदीप पत्रिका में प्रकाशित हुई। इन सब कामों के बीच उन्होंने अपनी पढ़ाई जारी रखी और 1906 में एलएलबी की उपाधि प्राप्त करने के बाद वकालत प्रारंभ की। पढ़ाई जारी रखते हुए उन्होंने 1907 में इतिहास में स्नातकोत्तर उपाधि प्राप्त की और इलाहाबाद उच्च न्यायालय में उस समय के नामी वकील तेज बहादुर सप्रू के जूनियर बन गए। अब पूरा ना करके मैंने यहाँ पर सिंपल से उनके बारे में थोड़ी सी चर्चा की है, क्योंकि पाठ तो इसी तरह से चलता रहता है। बस आपको ध्यान रखना है जहाँ पर पुरुषोत्तम दास टंडन जी का ज़िक्र होगा या टंडन जी करके आएगा परीक्षा में कोई ऐसा गद्यांश तो आपको बस ये ध्यान रखना है कि ये गद्यांश जो है हिंदी के आहुति पुरुष नामक रेखाचित्र से है और इस रेखाचित्र के लेखक हैं रामेश्वर शुक्ल अंचल जी। बस ये दो चीज़ें आपके लिए महत्वपूर्ण हैं। बाकी वो कब पैदा हुए, बाकी उन्होंने क्या क्या किया, वो उतना महत्वपूर्ण नहीं है। यहाँ पर एक गद्यांश है, टंडन जी की कल्पना डैश डैश मोहताज नहीं थी। जो किताब है उसमें अगर आप देखोगे तो पृष्ठ संख्या बीस में है। अब प्रसंग जब आप लिखोगे तो इस तरह से लिखोगे कि प्रस्तुत गद्यावतरण पाठ्य पुस्तक स्मारक साहित्य संग्रह में संग्रहित रेखाचित्र हिंदी के आहुति पुरुष से अवतरित किया गया है। इसके रेखाचित्रकार श्री रामेश्वर शुक्ल अंचल हैं। ये बहुत ज़रूरी है कि जब भी आप किसी गद्यांश की ससंदर्भ व्याख्या करते हैं तो इसको इसी क्रम में आपने लिखना है और उसमें जब आप प्रसंग की बात करोगे तो उसमें आप लिखोगे कि प्रस्तुत रेखाचित्र में राजर्षि पुरुषोत्तम दास टंडन के जीवन व चरित्र की विशेषताओं को उकेरा गया है। अब आइए बात कर लेते हैं व्याख्या की। इस वाले गद्यांश को ही मैंने इसलिए चुना क्योंकि इस गद्यांश को आप, जब मैं आपको पढ़ के सुनाऊँगी तो आप टंडन जी की पूरी व्यक्तिगत विशेषता, उनकी छवि आपकी आँखों के सामने एक रेखा चित्र के माध्यम से झलक कर प्रस्तुत हो जाएगी। राजर्षि की कल्पना का भारत अत्यंत स्वच्छ और राष्ट्र धर्म से परिपूर्ण था, जबकि आज स्वतंत्रता के बाद भी भारत के नागरिकों में चारित्रिक पतन, सांप्रदायिक भावना और अंग्रेज़ों से प्राप्त ग्लैमर की चकाचौंध घर कर गई है। टंडन जी देश की स्वतंत्रता में हिंसा का प्रयोग नहीं करना चाहते थे, उन्हें अहिंसक रहना पसंद था। वे आर्थिक सदाचार के पक्षधर थे और इसी के बलबूते पर बड़ी से बड़ी कठिनाइयों को भी सामान्य रूप से हल कर लेते थे।
उनका जीवन व रहन सहन अत्यंत सादगी से भरा हुआ था। कठोर अथवा सद्भावना रहित व्यवहार का उदाहरण ढूंढे से भी उनके व्यक्तित्व में हमें नहीं मिलता है। लेखक ने उनकी आर्थिक सदाचार की भावना करते हुए लिखा है कि धोतियों के फटने पर टंडन जी उनकी लुंगी, फिर अंगोछा, फिर रुमाल बना लिया करते थे। इसी प्रकार उन्होंने औसत गरीब भारत का जीवन व्यतीत किया। रचनाकार ने उन्हें जब भी देखा, पैबंद लगे कुर्ते और फटी सिली धोती में ही देखा था। उनके इस व्यक्तित्व को देखकर रचनाकार विचार करता है कि चरित्र की शक्ति और व्यक्तित्व की शोभा किस प्रकार के आवरण की मोहताज नहीं होती। यह आवरण चाहे नित्य प्रयोग आने वाले वस्त्रों का हो अथवा आज के युग में परम आवश्यक अर्थ अथवा धन का। तो ये हमारा गद्यांश हो गया। इसमें कुछ विशेष बातें देखिए, जब भी आप किसी गद्यांश की ससंदर्भ व्याख्या करते हैं या किसी पद्यांश की ससंदर्भ व्याख्या करते हैं तो आपको उसके ख़त्म होने के बाद कुछ विशेष जो उस गद्यांश अथवा पद्यांश में मौजूद है उसका जिक्र जरूर करना चाहिए, क्योंकि जब आप ऐसा करते हैं तो इससे यह पता लगता है कि आपको उस विषय से संबंधित या उस प्रकरण से संबंधित कुछ विशिष्ट ज्ञान है। तो विशेष इसमें यह है कि रचनाकार ने रेखाचित्र की संपूर्ण विशेषता जो है वो प्रकट कर दी है इसके माध्यम से। और शैली जो है अवतरण की भाषा अत्यंत सरल है और शैली जो है इसकी व्यंग्यात्मक है। और रचनाकार की चिंतनशीलता को यहाँ पर उस एक अंश के रूप में यहाँ पर प्रकट किया गया है। इसके अलावा एक चीज़ और भी इसमें बताई गई है, वो ये है कि जो रचनाकार हैं उनका संपूर्ण व्यक्तित्व बहुत ही सरल और सीधा साधा है। भाषा सहज है, किंतु कहीं कहीं कुछ कठिन शब्द हमें इसमें देखने को मिलते हैं। अब बात कर लेते हैं एक प्रश्न की। प्रश्न इसमें यह बन सकता है कि हिंदी के आहुति पुरुष सुप्रसिद्ध कवि रामेश्वर शुक्ल अंचल द्वारा लिखित एक रेखाचित्र है। इस रेखाचित्र की जो विशेषताएँ हैं उन्हें बताइए, या फिर ऐसे आ सकता है कि हिंदी के आहुति पुरुष शीर्षक रेखाचित्र की समीक्षात्मक विवेचना कीजिए। तो जब इस तरह का प्रश्न आएगा तो आपको ये ध्यान रखना है कि इसमें आपको टंडन जी की विशेषता के साथ साथ शुक्ल, जो ये रामेश्वर शुक्ल अंचल जी हैं, इनकी लेखनी यानी इनकी रेखाचित्र लिखने की जो टेक्निक है उसके बारे में भी आपको उसमें बात करनी पड़ेगी। हिंदी के आहुति पुरुष सुप्रसिद्ध कवि रामेश्वर शुक्ल अंचल द्वारा लिखित एक रेखाचित्र है। इस रेखाचित्र में लेखक ने सुप्रसिद्ध हिंदी सेवी, प्रमुख साहित्यकार, राजनेता एवं चिंतक राजर्षि पुरुषोत्तम दास टंडन के व्यक्तित्व का सजीव चित्रांकन प्रस्तुत किया है। यह रेखाचित्र तत्कालीन भारत के उस व्यक्ति का रेखाचित्र है जिसने भारत की पराधीनता के काल में देश को आज़ाद कराने के लिए मन, वचन और कर्म से महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। इस रेखाचित्र की विशेषताओं को निम्नलिखित बिंदुओं के द्वारा स्पष्ट किया जा सकता है। सबसे पहले बात आएगी भारत के सच्चे प्रतिनिधि का चित्र। स्वतंत्र भारत को आज़ाद कराने की अगर हम बात करेंगे तो जिस प्रकार के व्यक्तियों ने भूमिका निभाई थी, उनमें राजर्षि पुरुषोत्तम दास टंडन का नाम प्रमुखता से लिया जाता है। रेखा चित्रकार ने अपने शब्दों के माध्यम से टंडन जी का ऐसा चित्र उकेरा है, जो उनके संपूर्ण व्यक्तित्व को पाठकों के सम्मुख उपस्थित कर देता है। लेखक ने टंडन जी के व्यक्तित्व में सरलता, सहजता, विनम्रता, सहृदयता और अनुशासन के गुणों से पूरित जो शब्द चित्र अंकित किया है, वह अविस्मरणीय है। रेखा चित्रकार अंचल जी का पुरुषोत्तम दास टंडन के व्यक्तिगत जीवन से बड़ा घनिष्ठ संबंध रहा है। चूँकि लेखक इलाहाबाद में टंडन जी के मोहल्ले में ही रहा करता था, अतः टंडन जी के व्यक्तित्व का चित्रांकन जितनी सरलता से लेखक कर सका है, शायद ही कोई दूसरा व्यक्ति उसे इस सहजता से कर पाता। दूसरी इनके व्यक्तित्व की विशेषता थी कि आज़ादी के लिए समर्पित था इनका व्यक्तित्व। देश को आज़ाद कराने के लिए अन्य नेताओं की भांति टंडन जी ने भी बहुत प्रयास किया। उन्होंने भी अन्य नेताओं की भांति अनेक यातनाएँ झेली। लेखक ने अपने रेखाचित्र में टंडन जी के इस व्यक्तित्व की ओर संकेत किया है। इसका एक उदाहरण मैं आपको बताऊँगी। चोटी पर पहुँचने की संभावना से भरी अपनी वकालत एक बार जो 1921-22 में इस निम्न मध्यम वर्गीय जनसेवी ने छोड़ी तो फिर आजीवन उसकी ओर मुड़कर नहीं देखा। फीस न दे सकने के कारण बच्चे स्कूल से हटा लिए। दैनिक जीवन यापन में संघर्ष का यह हाल कई कई दिनों तक उनके परिवार को अक्षरश चने चबेने पर निर्वाह करना पड़ता था। देश सेवा के व्रत पर कोई धब्बा न लगे, इसलिए अपने मित्रों की सहायता लेने की इच्छा को भी उन्होंने अपमान माना। मेरा सारा परिवार भले मिट जाए, पर मैं अपनी लोक सेवा का विक्रय नहीं करूँगा, कहकर पूरे परिवार सहित कठिनाइयों और अभावों में तपते रहने वाले टंडन जी मुझे दधीची से मिलते जुलते जान पड़े। ऐसा व्यक्ति जब सुख सुविधाओं भरी ऊँची नौकरी से त्यागपत्र देकर फिर आर्थिक कष्टों के होनमाल में कूद पड़ता है तो उसके त्याग में एक गरिमा होती है, एक भव्यता होती है, एक राष्ट्रव्यापी आलोक होता है। मैं अहियापुर के तरुण मित्रों से टंडन जी के संघर्ष, तप, तेज की बातें सुनता था और मन ही मन शीस नवाता था। इसके बाद अगला हमारा हेडिंग बन सकती है वास्तविकता का यथार्थ चित्रण।
इस रेखाचित्र में रेखाचित्रकार ने वास्तविकता का यथार्थ चित्र प्रस्तुत किया है। यह रेखाचित्र बिल्कुल भी काल्पनिक नहीं है। इसमें उन्होंने जो भी बातें लिखी हैं, वह वास्तव में राजर्षि पुरुषोत्तम दास टंडन जी के साथ घनिष्ठ रूप से संबंध रखती हैं। अब बात करते हैं एकात्मकता की। प्रस्तुत रेखाचित्र की अगर बात की जाए तो इसमें मुक्तक गीत की सी एका एकात्मकता है। इसमें विषय वैविध्य नहीं पाया जाता। लेखक ने मात्र एक व्यक्ति राजर्षि पुरुषोत्तम दास टंडन को अपना एकनिष्ठ लक्ष्य बनाकर उनकी विविध चारित्रिक रेखाओं का पूर्ण संवेदना के साथ चित्र अंकित किया है। चारित्रिक विशेषताओं को उभारना। रेखा चित्रकार अंचल जी राजर्षि पुरुषोत्तम दास टंडन के संपर्क में इतने अधिक आ जाते हैं कि टंडन जी की चारित्रिक विशेषताओं की गहरी छाप उनके मन में पड़ती है और कालांतर में अंचल जी का भावुक कलाकार मन टंडन जी की स्मृति आने पर उन्हें वाणी प्रदान करने के लिए व्याकुल हो, होने लगता है। इसी भावना से इस रेखा चित्र का जन्म हुआ। वैसे भी व्यक्ति विशेष की चारित्रिक विशेषताओं को उभारना रेखाचित्रकार की सर्वाधिक महत्वपूर्ण विशेषता समझा जाता है। अब बात करते हैं टंडन जी की सरलता, सहजता, विनम्रता और सहृदयता अथवा भावाकुल श्रद्धा को जागृत करना। इसका एक उदाहरण मैं आपको दूँगी जिससे आपको पता चल जाएगा कि टंडन जी स्वभाव से कितने सरल थे, कितने विनम्र थे और कितने सहृदय थे। अपनी बैठक में बैठे वह समाचार पत्र देख रहे थे। मिलने में कोई कठिनाई नहीं हुई। उन दिनों साधारण से साधारण एमएलए से मुलाकात होने में समय लगने लगा था, पर प्रधानमंत्री, अब मुख्यमंत्री से लेकर सारे मंत्रियों, सदस्यों को डांट देने वाले स्पीकर से इतनी आसानी से मिल पाऊँगा, यह मैंने न सोचा था। यानी एक समय ऐसा आया जब पुरुषोत्तम दास टंडन जी क्या थे, देश में स्पीकर के पद पर थे। टंडन जी ने अपने स्वाभाविक वत्सल दृष्टि से सिर से पैर तक देखा, दोनों पुस्तकों को उलटते पुलटते हुए बोले, आपने इनकी प्रतियाँ सम्मेलन के संग्रहालय में दे दी? मैंने अटकते हुए कहा, जी नहीं, अभी तो गुरुजनों और मित्रों को भेंट कर रहा हूँ। तो ये विभिन्न प्रकार के ऐसे उदाहरण हैं जिनके माध्यम से हम टंडन जी के व्यक्तित्व को और बेहतर ढंग से समझ सकते हैं। एक आखिरी इसमें हेडिंग है कथात्मक एवं चित्रात्मक शैली का प्रयोग। प्रत्येक रेखाचित्र में थोड़ा बहुत कथा का पुट अवश्य होता है। कथा का यह पुट अप्रत्यक्ष और सूक्ष्म भी हो सकता है। इस कथा में कहानी की तरह घटनाओं का आरोह अवरोह नहीं देखा जाता। इस रेखाचित्र में भी कथात्मक शैली का प्रयोग किया गया है। चित्रात्मकता इस रेखाचित्र की विशेषता है। इस चित्रात्मकता के अंतर्गत राजर्षि टंडन के चरित्र के विभिन्न चित्रों को प्रस्तुत किया गया है। टंडन जी के व्यक्तित्व की रूपरेखा और विभिन्न भाव मुद्राओं को इस शैली के माध्यम से वाणी प्रदान की गई है। इस शैली की तीन विशेषताएँ हैं। पहला है चित्रात्मकता, दूसरी है भावात्मकता और तीसरी है संक्षिप्तीकरण। रेखाचित्र के मध्य में कहीं कहीं हमको संवाद शैली का भी संविधा स्वाभाविक प्रयोग दिखाई देता है। तो उम्मीद करती हूँ कि यह प्रश्न अब आपका तैयार हो जाएगा। अगर परीक्षा में आता है हिंदी के आहुति पुरुष शीर्षक रेखाचित्र की समीक्षात्मक विवेचना करते हुए उसकी विशेषताएँ बताइए तो आप इसका उत्तर देने में सक्षम हो पाएँगे। तो आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो। अगले वीडियो में हम अगले संस्मरण की बात करेंगे इसी स्मारक साहित्य वाली पुस्तक में से। अगला हमारा संस्मरण जो है वो है रजिया, और जिसके लेखक हैं रामवृक्ष बेनीपुरी जी। तो उसमें हम पूरे पाठ का सारांश, समीक्षा करेंगे और महत्वपूर्ण प्रश्न उत्तर के साथ साथ गद्यांश की ससंदर्भ व्याख्या करेंगे। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।